विदिए अपने डिजिटल प्रोफाइल को मतलब कैसे अंड़े परिशन कर सकते हो और इस वीडियो का प्लोग इंट तक पूइंट्स को भी बताने वाला हूं कैसे कि आपको अपना प्रोफाइल को पॉब्लिक कैसे करना होता है बहुत लोग ऐसे के इंडिट्स होते जो प्र जो अपना जो वगले डालते हैं उनको तक अप्रोच नहीं कर पाते हैं आप लोग को ध्यान रखना कि आपको अपना प्रोफाइल को पॉब्लिक जरूर करना और यह वीडियो उन लोगों के लिए जिन लोगों ने टीस का एंक्यूटी कभी ने कभी दो साल के अंदर में ए बनाके लिए को स्टर्ट करते हैं अगर यह लोग की जगा यहाँ डावट भी देता हूँ तो असके बारे हमें हमें इसके बाद विडियो होगा जौप से बाद में बनाओंगा ठीक है? सुम्हें पर यूपको जो सब पहले आपको फिन करने सी आप कितने भाएंस , फिन आपका पर ट्स्थिक nighttime को जा ग्रॉप सामें माल लोग शॉय नहीं पर यूarta इंड पर एंपल न इ Familie c kız T बहुत पर दीज से साही बहुत सरय ऐसे मिलता है public profile टिक है और यहां पर यहां पर दाएंगेार को क्लिक करी करने को ढते हैं पहला होता है इस .... आपको mention क्या करना होता है give a gift of your experience, qualification, achievement and hobbies तो फिर्ण यहाँ पर जितना भी इन उन्हें कर रखा experience, qualification आपको सभी कुछ add करने होंगे profile summary के अंदर में उसके तब आपका option आजाता है आपका education, educational qualification such as degree, diploma, certificates फिर्ण नोट डाउन की जगा, certificates, professional titles that you have acquired, project में आपका 8 details about project you have done in college, internship or at work, accomplishments में आपका showcase your innovation and expertise videos में 8 videos about your project and experience, आप हम लोग एक एक करके बात करें तो फ़ले बात करें लिए हम लोग profile summary का, basically आपको add पर click करना है फिर्ण जैसे आप उस पर click करते हो, फिर्ण आप देखेंगे तो फिर्ण आपके सामने option open खुल के आते हैं basic नहीं लिखा रहता है, choose your choice to whom your profile will appear यहाँ पर एक कोसे मग दे रहता है, आपके तीन option रहता है, पहला आपका private होता है लिखना है कि yes मतलब मेरा summary यह है, मैं यह करता हूँ, मेरा qualification यह है, मैंने इस company में इंटर्न कर रहा है, मेरे पास इतने experience मैंने इस पोजिक्टियों है, पस अपने बारे में brief में details में, briefly नहीं छोटा बो, जैसे आप लिंटीन पर लिखते हो ना, एक short summary पे, उसी तासे short summary पे कमेंटर बताएगा, मैं LinkedIn profile के उपर में एक वीडियो आप लोग बना के लिखा हूँ कि कैसे आप लोग LinkedIn profile को एक professional way से बना सकते हो, कैसे उसमें से आप companies में apply कर सकते हो, ठीक है, आप लोग जी कमेंटर के जुरू बताइएगा, ठीक है, तो basically आप यहाँ पर लिख दिया आप I complete my graduation from this and I complete my intern, I have experience, I am a fully check developer, I am a data scientist, having this, ऐसे आपको mention करना है, ठीक है, तो यह आपका होगे सेपर click कर देना है, फिर उसके पाद आपका option आपका educational qualification, इसमें भी आपका तीन option आते है, आपको सभी में public करने होंगे, ठीक है, उसमें आपका तीन option आते है, आपको सभी में public करने पढ़ते है, उसके लिए distance होगा, अब बाकी सब की regular होगा, ठीक है, यहाप अब बोट का नाम दिखना है completed, अगर आपने completed कर चुके हो, मतलब पास आउट हो, तो completed, अगर आप final year, pre-final year में तो not completed, ठीक है, और आपका पास आउट, आपको जिस पास आउट में येर में से हो उसका mention करना, ठीक है, और फिन देखेंगे तो external document photos, upload external document और photo, max size 50 supported, मतलब आपको फिन basically आपको यहाँ पर आपका qualification का चाहा, अपका college का आप ID card upload कर सकते हो, अपना provision certificate upload कर सकते हो, तो इससे आप जेपीजी या पीडिया format में आपका upload करना, या फिर अगर आप कहीं सेयर किया ह तो इसका भी आप profile यहाँ पर link share कर सकते हो, लेकिन मैं जब को steps बता रहा हूँ, आपको हर एक step follow करने होंगे, तभी आपका profile का strength होगा, वो 100% होगा, कुछ भी जिद आपको छोड़ना नहीं होगा, ठीक है, आगे बात करते हैं, तो फिन I think मैंने profile summary को लिके बात कर लिया, education को बात कर लिया, आप मैं बात के लिए, आप में बात कर लेते हैं, प्रोजेक्ट को लेकर, गिक है, तो फिन आपको प्रोजेक्ट का नाम देखना है, आपने project किस पर किया है, ठीक है, और basically आपको है मैंने किस किसे associated है, वो मैंने क्लाइन का name क्या था, आपने किस client के लिए काम किया था अगर आपने खुद के लिए काम किया था अगर आप लोग अन लिख सकते हो अगर आपने प्रजेट कंप्लीट कर चुके तो फिर आपको यहां पर क्लिक नहीं करना अगर प्रजेट अल्रेडी इस पर काम कर रहे हो तो ऑन गोइंग पर क्लिक करना ठीक है और आप यह पिर अब बैसकर रहा है के अबुलेक्त के बारे यह हैं आप में यह सकते हो पिरेक्स को मैंने इस पर लोग कि से यूज कर सकते हैं इसका फ्यूच्र यीज़ आसा होग다 विजिक अपको अपर प्रोजेट के बारे में कुछ ब्रीफलि इं्ट्टक्शन देना ओगा ठीक है और उस प्रोजेट का कुछ आप पस पीडिस प्रोजेक्ट मुआ पर आफ सिरे XX स्क्रीन सोट यहां पर अप्लोड कर सकते हैं फिर आपको क्लिक कर देना है ठीक है अब हमनों बात किया लेते हैं अगर आपने कहीं कुछ पब्लीज किये होगे को आपका आर्टिकल है या फिर कुछ अपने अलग से कुछ आपका एक्टिविटी से आपको विडियो प्रोड करने होते हैं आपको अपने बारें बता कर ठीक है कि लाइक का आपका आपको आ हो इसका पता होगा लिंक्डिन बे आप लोग अपने प्रोफाइल के जगा अपना खुद کا एक वीडियो अप्लोड कर सकते हो तिक इस प्रोजेक्ट कर रखाय कि कुछ भी आप अप अपलोड कर सकते हो तिक है इस में यह हूँ, कि मैंने यह यह तो इसमेंगे आप अबаться अप मुझे आपस यह य आपके सामने एक option यहाँ पर open आता है ठीक है basically आपके name phone number आपका लेंगे जो भी आपको आता हो mention करना होता है फिर आपको देखें तीन option आपके सामने आते है पहला option होता आपका preview profile दुसरा आपका आपके अपके अपको रहना है आपका प्रेट करना है ठीक हो टीक है है जैसे आप यूपक करते हो तो आप के प्रिवीग प्रोफाइल का option साथ कुछ हालह दिखें की आपने कब दिया था तो साथ कुछ भरको कर पे मिल जाएगा और आप क्यों अगर आपलोग टेबलेट में कि आपका जो अगर अधे का यह दिये सकते हो ठीक है तो फिर आज दिमने बता दिया किसे आपको कम्प्रेट करते हो तो में भी आपका 92-93 परसेंट तक आता जाता जाएगा अगर आप मेरी बातों को अच्छे समझ के अगर सब कुछ का अप्लोड करते हो में भी अगर आपने एक प्रोजेट कर रखा होगा में भी बहुत तो कमेंट भी करते कि सर्मेने बहुत अच्छे से महनत किया लेकिन मेरा प्रोफाल जो 92 परसेंट कंपलीट हो रहा है ठीक है तो मैं आप फिक आपने परसेंट के बात बता दू अगर आपका 85 परसेंट प्लस है तो आप लोग ने जरूने पहत है अगर आपे निम परसेंड अगर नियूइन परसेंड ऐखल गरनले में सही है थहन्च परसेंड करना कंपलसरी नहीं है ठीक है मैं बता दी आपको आई site 8080 एतिव कर ठीक है याके नई अभी अफडेस इंकिश को एंवारिक चाहल बना था और उस वीडियो को ने शेयर किया था तो उसके बाद इन्होंने प्रफाइल में जो आपका ये था फरवरिक इंकिश कोड जो है अब्डेस हुआ था था ठीक है तो होगिए मिन बता दी है प्रफाईल को देख सकता है अगर आप प्राइवेट रखोगे तो बिसिक्लिए अप्लाइट नहीं देख पाईगा, जैसे क्या होगा, आपका nquti scorecard उन्हें नहीं देखेगा अगर आप चाहते हो कि आपका वह scorecard देखे आपका profile देखे तो आपको public करना compulsory है अगर नहीं करोगे तो apply कर भी दोगे तो उन्हें लगे हैं कि कोई ऐसा इसा ही जाए हिंद, जाए भारत.